चुकी है, सेनाएं आमने सामने बैठ चुकी हैं और अब अगले पांस साल सदन के भीतर संग्राम होगा और इस संग्राम के गवाह उत्तर प्रदेश के 25 करोड जनता होगी जब सत्ता पक्ष और विपक्ष के दिग गजनेता एक दूसरे का आमना सामना करेंगे आज एक बहु रोचक तस्वीर सामने आई है यह रोचक तस्वीर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और नेता सदन योगी आदित्तिनात और नेता प्रतिपक्ष समाजवादी पार्टी के राश्ट्रिय ध्यक्ष पूर मुख्यमंत्री अखिलेश यादों की है इन दोनों नेताओं का आज उत्तर प्रदेश की असेंबली में पहली बार आमना सामना हुआ अखिलेश यादों और योगी आदित्तिनात की मुलाकात हुई और अब यह सदन अगले पांस साल इस बात का गवाह रहेगा कि योगी आदित्तिनात और अखिलेश यादों इस सदन में एक सकरात्मक ए परिकल्पना लिये हुए एक दूसरे का आमना सामना करेंगे आज ये सवहार्द की तस्वीर बहुत कुछ कहती है मैं इसे सवहार्द की तस्वीर इसलिए कहता हूं कि राजनीती का उद्देश सिर्फ सत्ता पाना ही नहीं होना चाहिए बल्कि राज की जनता का विकास गरीब कारों को काम लोगों को काम धंदा एक अच्छी खुशाल जिंदगी एक अच्छा खुशाल प्रदेश राजनीती की परिकल्पना इहीं बात पर रहती और भारत के समविधान कहता है कि हम जन्न कल्याणकारी परोपकारी राजी की आउधारना से संचालित राज्यें तो ऐस में सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की जिम्मेदारी होती है क्यों एक साथ लोगतांत्रिक प्रक्रिया को प्रदेश के विकास के लिए आगे बढ़ाएं इसलिए मैं इसको सौहार्द की तस्वीर कहता हूं क्योंकि चुनाओं के दवरान जो कटुता जो एक दूसरे पन की पर नजर रखने के लिए विपक्ष की भूमिका देती है और उत्तर प्रदेश की विधान सभा देश की सबसे वड़ी विधान सभा है अगर योगी आदित्यनात को नेता सदन और मुख्यमंत्री का पद जनता ने दिया है तो अखिलेश यादव को सत्ता पर निगरानी क करने के लिए 125 विधायक दिये हैं और नेता प्रतिपक्ष का काम दिया है यानि जो काम अखिलेश यादव करेंगे वो जनता का काम है और जो आदित्यनात्य योगी करेंगे काम वो भी जनता का काम है तो किसी को दिया है सत्ता चलाने और किसी को दिया है सत्ता पर निग्रानी करने का और हम जैसों को काम दिया है दोनों पर नजर रखने का कि दोनों अपनी जिम्मेदादी का सम्यक निष्ठा पूर्वक सुद्ध अंतह करण से निर्वहन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं यह देखने का काम मीडिया का है इसलिए मैं कहता हूँ कि यह तस्वीर सवहार्द की तस्वीर है अब अगले पांस साल हमें उत्तर प्रदेश को तरक्की के पायदान पर ले जाना है सत्ता पक्ष का काम है कि जिन नीतियों पर जिन घोशना पत्र पर जैनता से वो मैंडेट लेकर आई है उसे पूरा करे और विपक्ष का काम है कि उस मैंडेट को समय से उस घोशना पत्र में किये गए वाइदों को समय पर लागू करवाना सत्ता द्वारा बनाई जा रही नीतियों को विकास ओन मुख और जन कल्याण के साथ जनता के लिए लागू करना ये जिम्बेदारी है चुनाओ समाप्त हो चुके हैं भाइनों भाईयों, अब अगला पांस साल हमें उत्तर प्रदेश की तरक्की, उत्त्र प्रदेश आगे कैसे बढ़े, उत्तर प्रदेश की गरीब जनता को मदद कैसे हो, बचों को रोजगार कैसे मिले, उनको नौकरियां कैसे मिले, रेडी पट्री वाले ब्यापारियों से लेकर कार्पुरेट बड़े घरानों उद्योग पती उद्योग धंदों को गती कैसे प्रदान की जाए इस प्रदेश की अर्थ बेवस्था शिक्षा की बेवस्था स्वास्थ की बेवस्था महिला कल्यान सुरक्षा और कानून बेवस्था क कैसे बहतर किया जाए यह सब का सामूहिक करतब्य है इन पांस साल में उत्तर प्रदेश को तरक्की के पायदान पर आगे कैसे ले जाना है यह नीतियां भले सत्ता पक्ष तैयार करें विपक्ष नजर रखें और हम सब मिलकर उसको आगे बढ़ाएं एक सकारात्मक महौल उत् जनता किसे सत्ता देती है किसे भी पक्ष की भूमिका देती है सब कुसे सपष्ठ है तो अब सब को चुनावी बातें बुलाकर उत्तर प्रदेश की तरक्की में अपने अपने पक्ष का योगदान देने की आवश्यकता है कुछ बयान सुने आप फिर आज की परिचर्चा बहुत दिल्चस्प है, हम इसे आगे बढ़ाते हैं। केबल बेंच बदल गई है। बहुत दिल्चस्प है, हम इसे आगे बढ़ाते हैं। लेकिन पूरे उत्तर प्रदेश की जन समस्याएं हैं, जो जन हीर से जुड़ी समस्याएं हैं। उन समस्याओं को जितनी दमदारी से सरकार के समख्ष हम परस्तु तक करेंगे या रखेंगे, उतना कोई विपक्ष में नहीं रख पाएगा। बताइए अपनी पार्टी के इकलोते विधायक उमा संकर सिंग, बीएसपी के, कान्फिडेंस लेवल देखिए, हाँ अकेले, लेकिन कह रहे हैं कि समपूर्ण विपक्ष की आवाज बन जाऊंगा। डेमोक्रिसी यही आपको दरसल भैनो भायू ताकत देती है। यह ताकत कहां से आती है? जनता से आती है।